हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार success knowledge YouTube channel पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, मैं आपको लेखक परिचय करवा रहा हूँ। क्या करवा रहा हूँ दोस्तों? लेखक परिचय। लेखक परिचय में मैं आपको साहित्यिक परिचय के बारे में बता रहा हूँ, जिस पर मैंने आपको दो या तीन लेखक परिचय बता चुका हूँ। इन लेखक परिचय में से जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेखक परिचय हैं उनको भी बाद में बताऊंगा कि कौन सा ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, अगर उसी को लर्न कर लेंगे तो याद हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, बस आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि आपके और भी फ्रेंड हमारे साथ जुड़ सकें और इन वीडियोज़ों का फ़ायदा उठा सकें। इसके बाद चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना है। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको जीवन परिचय लिखना है, ताकि वो साहित्यिक परिचय लिखना है, ताकि आपको जो मार्क हैं पूरे के पूरे मिले। कितने पूरे मार्क मिले, एक भी मार्क कटे ना, क्योंकि जो पैंसठ ईयर प्लस एक्सपीरियंस टीचर है उससे मैं सारा मैटर बनवा के लाया हुआ हूँ और आपको वीडियोस प्रोवाइड कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, आपके लिए मैं कितनी मेहनत करता हूँ। पहले मैं सारा मैटर बनवाने गया, जो पैंसठ ईयर प्लस एक्सपीरियंस हिंदी का टीचर हमारे कॉलेज में पढ़ाता है, वहीं पर मैं भी पढ़ाता हूँ, तो वहीं पर मैं गया और ये सारा मैटर बनवा के लाया। अब यहाँ पे मैं आपको वीडियोज़ बना के दे रहा हूँ। तो चलिए सीधे ले चलता हूँ जहाँ पे मैंने लिखा लिखा के लाया हुआ हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा kanhaiya lal mishra prabhakar जी का साहित्यिक परिचय आप कैसे लिखेंगे, सारा सारा मैटर। देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है, जैसे कि जो भी जीवन परिचय या साहित्यिक परिचय आपको लिखना हो तो यहाँ पे सबसे पहले बीचों बीच हेडिंग इतनी सी छोटी थोड़ा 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 लाइन छोड़ के, सपोज करिए इतना आपको पेपर मिला तो आप इस पेपर में से बीचों बीच हेडिंग डाल देंगे जो भी आप लिख रहे होंगे। इसके बाद यहाँ पे बीच में आप जहाँ पे थोड़ा सा स्पेस आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्पेस आपको नज़र आ रहा है ये वाला वन लाइन का, यहाँ पे आप और दो चार लाइनें छोड़ेंगे और हेडिंग क्या डालेंगे, जन्म। क्या डालेंगे, जन्म। और इसके बाद जन्म का सन लिख देंगे। फिर इसके बाद डालेंगे मृत्यु, मृत्यु का सन लिख देंगे। फिर इसके बाद जन्म स्थान, यहीं पे जो एक लाइन खाली है तीन चार लाइन छोड़ के मेन मेन जो पॉइंट है इनको यहाँ पर नोट कर देंगे। फिर आप साइड से हेडिंग डालेंगे जीवन परिचय। इन जीवन परिचय का मीन्स होता है इनके जीवन के बारे में और साहित्यिक परिचय का मीन्स होता है इनके साहित्य के बारे में। तो अब इनके जीवन परिचय में पहले थोड़ा सा जीवन के बारे में लिख देते हैं, तभी तो साहित्य बनेगा। तो सबसे पहले जीवन के बारे में लिखेंगे जब, तो यहाँ पर आप लिखेंगे प्रभाकर जी का जो जन्म था वो उन्नीस सौ छः ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ छः। अब इस उन्नीस सौ छः ईस्वी को आपको हाईलाइट कर देना है, यानी कि मोटे स्केच से थोड़ा रखना है। और इसमें आप ऐसे भी लाइन को खिंचा सकते हैं, ऐसे आप अपनी कॉपी पर ऐसे लाइन खिंचा दीजिए, ऐसे नीचे पेन, पेन से अपने, तो एग्जामिनर को दिखते इसी के नीचे ओनली। इसके बाद ईस्वी में सहारनपुर, अब ये सहारनपुर जो दिया हुआ है इसको भी आपको मोटे से कर देना है कि कस्बे में, किसमें, सहारनपुर के कस्बे में ब्राह्मण परिवार। इस आप ब्राह्मण परिवार को काले पेन से कर सकते हैं ताकि उनको दिखता रहे।
अब इनके पिताजी जो थे वो पुरोहित का कार्य करते थे। किसका कार्य करते थे दोस्तों? पुरोहित का कार्य करते थे। इन्होंने अपना संपूर्ण जीवन, इनका जो पूरा का पूरा जीवन था वो पत्रकारिता में बिता दिया। मतलब ये पत्रकारिता का काम करते रहे, पत्रकारिता में यहाँ पे लिखा हुआ है ये बिता दिया। इसे आप समझ जाइए, लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आप लिखेंगे पत्रकारिता में करते रहे। फिर इनकी जो मृत्यु थी वो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हो गई। तो इस उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को भी आपको मोटे से रखना है। अब दोस्तों जब फिजिक्स होती है, Chemistry होती है, वहाँ पे तो मैं आपको ट्रिके बता देता हूँ, लेकिन अब यहाँ पे जी इसके तो मैं ट्रिके बता नहीं सकता कि इसका जन्म कब हुआ था। अब सन वन तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। फिर इसके बाद यहाँ से मैं आपको ये बता सकता हूँ कैसे आपको पूरे मार्क मिलेंगे, वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। अब यहाँ पे हेडिंग डालेंगे रचनाएँ। तो रचनाएँ में आकाश के तारे, धरती के फूल, जिंदगी मुस्कुराई, दीप जले राख बने, मती हो गई सोना, इस प्रकार के जो है दोस्तों दो तीन रचनाएं जो आपको याद हो उन्हें लिख देना है। फिर आपको हेडिंग डालना है भाषा। भाषा में आप लिख देंगे कन्हैया लाल प्रभाकर मिश्र जी की भाषा साहित्यिक खड़ी बोली है। इतना सा यहाँ पर इतना पॉइंट लिखेंगे आप, साहित्यिक खड़ी बोली है। अगर आपको आगे के पॉइंट याद हैं, इन्होंने अपनी रचनाओं में विदेशी शब्दों के अतिरिक्त सुंदर मुहावरों का भी प्रयोग किया। अगर ये वर्ड आपको याद है तो आप लिखिए, वरना इसे आसानी से छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसके बाद आप हेडिंग डाल देंगे शैली। क्या डाल देंगे? शैली। अब शैली हेडिंग आप चाहें तो बीचों बीच डाल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बीचों बीच पहले डाल सकते थे, यहाँ पे साइड में ना डाल के। और आपको यही लिखना है कि प्रभाकर जी ने विभिन्न प्रकार की शैलियों का प्रयोग किया। कोई भी यदि आप लेखक लिख रहे हो तो यहाँ पे सबसे पहले आपको आप यही लिखना है कि इन्होंने विभिन्न प्रकार की शैलियों का प्रयोग किया। अब नंबर फर्स्ट जो शैली थी वह यह थी वर्णनात्मक शैली, भावात्मक शैली और नाटकात्मक शैली। तो यहाँ पे इतनी सारी शैलियाँ हैं, इनको आपको कर लेना है। और बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जीवन जो sahityik parichay था उसे करवा चुका हूं। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।